हाय एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ market से भी बढ़िया रिच और क्रीमी चॉकलेट सॉस की रेसिपी। आप बहुत बार market से ख़रीद के लेकर आते होंगे और बहुत ज़्यादा महँगी मिलती है ये market में। अगर घर पे बनाएँगे तो सिर्फ पाँच मिनट में तैयार हो जाएगी और घर की चीज़ों से बहुत कम टाइम लगता है और market से भी बढ़िया आप इस चॉकलेट सॉस को तैयार कर सकते हैं। इसे बहुत सारी रेसिपीज़ आप घर पे बना सकते हैं, बहुत सारे केक बना सकते हैं। तो आइए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा geetakinnu recipes में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ और आज मैं फिर से एक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो लाई हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी।
तो यहाँ पे कुछ इंग्रेडिएंट्स मैंने लिए हैं जो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये एक कप दूध लिया है मैंने, ये गर्म दूध है। हाफ कप हमें cocoa powder चाहिए। हाफ कप मैंने यहाँ पे चीनी ली है, ये नॉर्मल चीनी है जो हम घर में यूज़ करते हैं। हाफ टी स्पून मैंने यहाँ पे वनीला एसेंस लिया है। दो टेबल स्पून मैंने यहाँ पे कॉर्नफ्लोर लिया है। आप इसकी जगह अरारोट या फिर मैदा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दो टेबल स्पून हमें चाहिए बटर। यहाँ पे मैंने सॉल्टेड बटर लिया, नमक वाला लिया है। अब क्या करेंगे, हम एक बाउल ले लेंगे, इसके ऊपर छन्नी रखेंगे और इसमें मैं डाल रही हूँ cocoa powder और यहाँ पे मैं कॉर्नफ्लोर ऐड कर रही हूँ। तो दोनों को हमें अच्छे से छान लेना है ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्ब्स ना रहें। तो इस तरह से हम इसे छान लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे छान लिया है और बिल्कुल भी लम्ब्स मोटे टुकड़े नहीं होने चाहिए, इससे काफ़ी स्मूथ बनेगी हमारी चॉकलेट सॉस। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से छन गया है, इसे मैं साइड में रख देती हूँ। अब हम एक पैन लेंगे जिसमें हमें sauce बनानी है। तो यहाँ पे मैंने ये स्टील का फ्राई पैन लिया है और इसके अंदर मैं ये गर्म दूध ऐड कर दूँगी। दूध आपका तेज़ गर्म होना चाहिए। इसमें मैं चीनी ऐड कर दूँगी। चीनी को अच्छे से दूध के साथ मिक्स कर लेंगे। इसे तब तक मिक्स करना है जब तक ये अच्छे से घुल ना जाए। और साथ ही मैं इसके ऐड कर दूँगी हाफ टी स्पून वनीला एसेंस। ये आपकी जो चॉकलेट सॉस है उसका टेस्ट बिल्कुल market जैसा बनाता है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो इसे हमें इस तरह से मिक्स करते हुए घोल लेंगे जब तक कि चीनी अच्छे से घुल ना जाए। तो गर्म दूध मैंने इसीलिए लिया था ताकि चीनी अच्छे से घुल जाए। तो यहाँ पे चीनी अच्छे से घुल चुकी है। अब इसके अंदर हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स डालेंगे जो हमने पहले छान के रखे थे। तो ये हमें एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करना है। एक साथ डालेंगे तो लम्ब्स बन जाएँगे। इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके डालें और इसे मिक्स करते रहें जिससे ये अच्छे से घुल जाए।
तो इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा इसमें ऐड करते जाएंगे और मिलाते जाएंगे। ये देखिए बहुत ही आसानी से घुल जाता है। आप यहाँ पर हैंड विस्क का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे ये काम और जल्दी हो जाएगा। अब ये देखिए थोड़ा सा मैं फिर से डालूँगी। तो एक साथ आपको सारा नहीं डालना, एक साथ डालेंगे तो जल्दी ये लम्स इसके ख़त्म नहीं होंगे और जल्दी घुलेगा नहीं, तो इसलिए थोड़ा थोड़ा करके इस तरह से मिक्स करते जाएं। तो ये देखिए अब मैं बाकी बचा हुआ भी इसमें ऐड कर दूँगी। तो अब ये जितना बचा है वो सारा मैं इसमें ऐड कर दूँगी। तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हमें इसको गैस पे पकाना है, तो हम चलते हैं गैस की तरफ। और ये देखिए काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसे गैस पे पकाएंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे गैस पे रख लिया है, गैस ऑन कर देती हूँ। और गैस को मैंने यहाँ पे बिल्कुल लो मीडियम फ्लेम पे रखा है, क्योंकि दो से तीन मिनट इसे लगते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता पकने में। और यहाँ पे मैं हैंड विस्क का इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि इसे बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता पकने में। ये दो से तीन मिनट में ही जल्दी गाढ़ा होना शुरू हो जाता है, तो इसको हमें बहुत ही स्पीड में करना है, तो नहीं तो एकदम इसमें लम्स बनने शुरू हो जाएंगे। इस तरह से चलाते रहें और गैस को एकदम लो मीडियम पे रखें, ताकि आपको टाइम मिल सके इसे इस तरह से मिक्स करने का। तो ये देखिए इस तरह से मैं मिक्स करती जा रही हूँ और इसको बिल्कुल भी आपको रोकना नहीं है, लगातार मिक्स करते रहें, क्योंकि दो तीन मिनट में ही ये बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाएगा। अगर आप इसे छोड़ देते हैं तो एकदम से लम्स बन जाएंगे और नीचे ये जल सकता है। तो इस तरह से लगातार चलाते रहें और दो तीन मिनट में ही आप देखेंगे इसमें एकदम बॉयल आना शुरू होगा और एकदम से ये थिक हो जाएगा। तो ये देखिए इसमें बॉयल आना शुरू हो गया, एकदम से ये गाढ़ा हो गया और इसे फटाफट आपको चलाना है। इस टाइम पे आप गैस बंद कर दीजिए, क्योंकि अगर आप गैस चालू रखेंगे तो ये जल सकता है। अब मैंने इसमें बटर ऐड कर दिया है। बटर ऐड करने से इसमें काफ़ी अच्छी शाइन आ जाती है, बिल्कुल ग्लॉसी हो जाता है, जैसे market का chocolate syrup होता है उस तरह से इसका जो टेक्सचर है वो एकदम ग्लॉसी हो जाएगा, देखने में बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये काफ़ी एकदम गाढ़ा हो चुका है, बिल्कुल market जैसा एकदम गाढ़ा बन चुका है। आप इसकी कंसिस्टेंसी अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखिए ये काफ़ी गाढ़ा है, जितनी आपको जित गाढ़ी sauce चाहिए उतना आप इसे रख सकते हैं। अगर आपको थोड़ी पतली चाहिए तो इसमें थोड़ा दूध और ऐड कर दीजिए। अगर इतना गाढ़ा चाहिए तो आप इतना भी रख सकते हैं। तो ये आपके ऊपर है, आप इसकी कंसिस्टेंसी कितनी रखना चाहते हैं। ये देखिए कितनी जल्दी 5 मिनट मुश्किल से लगे होंगे और हमारी ये चॉकलेट सॉस रेडी हो गई है। पर मुझे यहाँ पे ये थोड़ी सी गाढ़ी लग रही है तो मैं इसे थोड़ा सा फ्लोइंग रखूँगी, जैसे market की हर्शीज़ आती है। तो इस तरह से अब मैं ये वन फोर्थ कप दूध इसमें और ऐड कर रही हूँ और इस तरह से पहले इसे मैं मिक्स कर लूँगी, उसके बाद गैस को ऑन करूँगी।
तो आपके ऊपर है, आप इसमें कितना, इसे कितना पतला या कितना गाढ़ा रखना चाहते हैं। मुझे थोड़ा सा फ्लोइंग अच्छा लगता है और केक को भी डेकोरेट करने में इजी हो जाता है। ये देखिए, जैसे मैंने गैस ऑन करी एकदम बबल्स आने शुरू हो गए, मैं गैस में बंद कर दूंगी, नहीं तो ये नीचे लग सकती है। तो इस तरह से देखिए, अभी भी मुझे ये गाढ़ी लग रही है तो इसमें मैं थोड़ा सा दूध और ऐड करूँगी। तो ये इतनी ज़्यादा थिक हो जाती है इतनी जल्दी, तो बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। ये आपके ऊपर है, आप इसे कितना थिक रखना चाहते हैं। तो मैं इसमें ये बाकी बचा हुआ भी दूध ऐड कर देती हूँ। तो मुझे यहाँ पर इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो फ्लोइंग चाहिए। ये देखिए, मैं इसे मिक्स करूँगी और कुछ सेकंड्स के लिए मैं फिर से गैस को ऑन करूँगी और कुछ सेकंड्स के लिए इसे फिर से पकाऊँगी। ये देखिए, जैसे मैं गैस ऑन करती हूँ एकदम से बॉयल आना शुरू हो जाएगा और एकदम से ये गाढ़ी हो जाएगी। तो उसी टाइम आपको गैस बंद कर देनी है। ये देखिए बॉयल आ गया, अब मैं गैस बंद कर देती हूँ और ये हमारी बिल्कुल market जैसी चॉकलेट सॉस रेडी हो गई है। देखा कितना इजी था, 5 मिनट मुश्किल से लगे हैं इसे बनाने में। एकदम इजी रेसिपी है, आप इसे स्टोर करके रखिए एक महीने तक फ्रिज में, कोई दिक्कत नहीं। अगर गाढ़ी हो जाती है तो फिर से दूध मिला के इसे पतला कर सकते हैं। तो ये देखिए, जो आप market से इतनी महंगे महंगे चॉकलेट सॉस syrup लेकर आते हैं वो आप घर पे इतनी आसानी से बना सकते हैं बहुत ही कम पैसों में। ये देखिए कितनी फ्लोइंग है, कितनी बढ़िया लग रही है और टेस्ट में बहुत अच्छी है, मेरी गारंटी है। आप एक बार बनाएंगे तो बार बार इसे बनाकर रखना पसंद करेंगे, market की ख़रीदना भूल जाएंगे, इतनी बढ़िया लगती है, एकदम थिक। market वाली फिर भी इसके आगे काफ़ी पतली होती है, हम जो घर पे बनाते हैं वो एकदम गाढ़ी बनाते हैं और जिससे उसका टेस्ट भी बढ़ जाता है और हमें केक डेकोरेशन में इजी भी हो जाता है। तो इससे काफ़ी अच्छी लेयर बन जाती है केक के ऊपर। तो अब आपको, अगर आपके पास व्हिपिंग क्रीम नहीं है तो आप इससे अपने केक को डेकोरेट कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया टेस्टी चॉकलेट केक आपका बनने वाला है। तो इस चॉकलेट सॉस की रेसिपी को आप घर पे ट्राई कीजिएगा और मुझे लिख के बताइएगा कैसी लगी, वीडियो कैसा लगा ये भी लिख के बता सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करिएगा, क्योंकि आप करना भूल जाते हैं, पूरी वीडियो देख लेते हैं और लाइक नहीं करते हैं। आपका एक एक, एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है अच्छी अच्छी वीडियोस लाने के लिए। तो आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ एक बार स्पून से। ये देखिए कितनी क्रीमी हमारी चॉकलेट सॉस बनी है, वो भी सिर्फ पाँच।